हेलो एब्रिवन वेलकम टू माई चैनल मैं हूँ अश्फाक और मैं आज आपके लिए जो है टूवेल्थ किलास का आर्ट से हो या साइन्स हो अगर आपको सौ नमबर का अगर आपका सब्जेक्ट में उर्दू है सौ नमबर का तो मैं उसके लिए गेस लेकर आया हूँ जो की बहुत इंपोर्टेंट है तो मुझे जहां तक ला कि यह सब कोस्टन्स जो है आने की संभावना है प्रोबैबिटी है तो मैंने गेस किया जनी कि अनुमान लगाया है कि यह कोसा ना सकता है आप चाहे तो इसको अगर आप पढ़ रहे होंगे तो इसको एक नजर से देख ल इसको करने में कैसे गलती करती थी गलतियां करते थे दुस्टा सवाल दखें मिटी किता में काउन-काउन से ख़जाने कुद्रत ने छुपार रखा है बहुत इंपोर्टेंट सवाल है फिर तिसरा सवाल देखें क्या है मिटी का तेल इनसान के लिए कैसे शरीक गम है आप अब चाहें तो इसके इन सवाड भी ले सकते हैं अम्मू के बेटों ने उनकी मौत के वक्ते साथ क्यों नहीं दिया पांचमा सवाल देखे क्या है इबराहिम सिक्का की तालीम कहां तक थी ओके छट्थी देखे फैरुतला बैग और मियादानी मौलवी साहब के घर क्यों जात नुमा सवाल देखे इनसाया और मजमून में क्या फर्क है बहुत इंपोर्टन सवाल है नैन वाला दोहजों नुनिस का भी आया वह सवाल है यह देखे बागों बहार हिंदुस्तानी तहजीबों तमद्दुन से मिल खाती है या नहीं यह इसको वज़ात करना है तो सारा यह तीन खुलासा अगर याद कर लेंगे तो आपको टेंशन होने रखने जयोत नहीं है और यह जतना सारा खुलासा आपको लगना बहुत काफी बढ़ा है नहीं आप जो खुलासा जो आपके किताम में लिखा हुआ है बस उसको दो से तीन बर अगर रेडिंग कर लेंगे अच्छा से कहानी के तरह है दो तीन बर अगर रेडिंग कर लेंगे तो इंशाला आप एक्जाम में कुछ ना कुछ तो लिखी देंगे दस नमर का सवाल रहा तो आपको साथ नमर छे नमर जरूर मिलेगा तो इतना करेंगे तब तो ही मिलेगा जब तक आगे बढ़ेंगे जब तक में अगरेंगे तो वो नहीं पाएगा सिर्फ डर नहीं जाना की खुलासा है बहुत भारी चीज़ा ऐसा को बात नहीं है चौतमा सवाल देखें बागो बाहर के नसरे की नसरे की एहमियत क्या है ओके पंदरह देखें एहमद कि अधबी एहमियत पर रोशनी आठना स्वाल देखे मताबिक मुझकिले आसल कैसे हो जाती है बहुत इंपर्टेंट स्वाल है अकपर आलहाबादी ने अपनी नजम का उनमान बर्क कलिशा क्यों रखा इसको भी आपको पढ़ लेना जी मौत के बाद शायर किस तरह अमर हो जायागा ये भी याद कर लें आपको खलील रहमान आजमी की शायरी में कैसी कैफियत पाई जाती है 24 सवाल देखें मौत की आमद से पहले जो मनजर पेश किया गया उसे बियान कीजिए और 25 सवाल ये है किस शाय का नाम है तो ये 17 सवाल जो मैं मुक्तसर और तवील ये दूनों सवाल मिला हुआ है अब मैं आपको कुछ चार पांच छे तस्रीफ बता जाता हूं उसको आपके एंशाला इससा जादा तस्रीफ नहीं आने वाला है देखे यारों ने खूब जाके जमाने से सुला की मैं ऐसा बद्दिमाग यहां भी बिछड़ गया तो एक तस्रीफ ये पहले ना आपको फिर देखे हम बांसरी पर मौत की गाते रहे नगमे तेरा ऐ जिन्दगी रुतबा रहे बाला तेरा फिर नेक्ट है खुदा ही जाने यागाना मैं कौन हूँ क्या हूँ खुद अपनी जात पे शक दिल में आ गया हूँ और ये है एक मुसिबत का पहाल आखिर किसी दिन कठी जाएगा मुझे सरमार करते से से मर जाना नहीं आता और नेक्ट है रंज जो रंज से खोगर हुआ इंसान तो मिट जाता है रंज मुझे पर पढ़ें इतनी क्यासान हो गई और ये है लास्ट मैं चमन में क्या गया गोया दविस्तान खिल गया बुलबुले सुनकर मेरी मेरे नाले घजल खां हो गई जो तर्जुमा यह जो द्या तश्रीग आए चेपस आइथिंख है एक दू तीन चार पांच छे पीस ना गर याद कर लेंगे तो स्कूप तो यह आप चाहे तो स्क्रीन सॉट ले लिए और इसको आपने को पर लिख लिए सारा कोस्टन को किताब में उसको जाद के लिए इंसालला कम्याबी आपको मिलेगी तो चाहिए मैं आपको वीडियो के प्लास करता हूं अब मैं कोशिच करूंगा कि पचास नंबर का जो उर् आता है कि कमेंट करके ओके मिलता हूं मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में डाइट चाहूं थैंक्यों खुदा हाफीज